करनाटक के चुनावी बिगुल का काउंडाउन शुरू हो गया है और थोड़ी देर में चुनाव आयोग करनाटक विधान सबाज चुनाव की तारीक का एलान करेगा दिली के विज्यान भवन में आदे घंटे बाद चुनाव आयोग प्रेस कॉंफरेंस करेगा करनाटक विधान सुबा चुनाव की तारीकों की घोशना की जाएगी तारीकों की घोशना से पहले ही करनाटक के सियम बसोराज बोमाई का एक बयान आया है बसो राज बोमई ने कहा कि वो चुनाव के लिए तयार हैं और बीजेपी एक बार फिर करनाटक में सरकार बनाएगी कॉंग्रिस के दीके शिफ कुमार ने भी दावा किया है कि इस बार जनता कॉंग्रिस के हाथों में सत्ता सौपेगी करनाटक की मौझुदा विधानसवा का कारिकाल 24 माई को खत्म हो रहा है और उससे पहले राजमे चुनाव ज़रूरी है पिछली बार करनाटक में माई 2018 में विधान सभा के चुनाव हुए थे करनाटक में साल 2018 के विधान सभा चुनाव में 224 सीटों में से कॉंग्रेस को 80 सीटे मिली थी जबकि BJP को 104 सीटे हासिल हुई थी वहीं JDS के खाते में 37 सीटे आई थी कि किसी को भी पूल पहुमत नहीं मिला था और इसे पहले 2013 के चुनावों में अगर आप नज़र डाले तो कॉंग्रेस ने 122 सीटों के साथ लीड किया था जबकि BJP और JDS के खाते में महस 40-40 सीटे ही आई थी और अब इस बार 2023 विधान सभा के चुनावों का आज जब तारीकों का एलान होगा सब की नज़रे इसी पट्टी की हुई है चुनाव अयोग थोड़ी देर में तारीकों का एलान करने वाला है लेकिन कुछ नहीं होता है पीम को खत लिखने के बाद भी एक्शन नहीं हुआ है अरे वहां तो 40% की गवर्मेंट है और वो खुदी उनको मालूम है एक एक मेले के पास 88 करोड रुपे मिलते हैं इन्हों एक्शन नहीं लेते हैं यहां पर अपोजिशन का कोई छोटा मोटा भी मिला है उसको इतना बड़ा बनाते हैं और उसको निकालो इसको निकालो ED को बुलाव करते हैं और जिसके पास कुछ भी संपत्ती भी नहीं है वो अपोजिशन पार्टी को सताते हैं और यहां पर तो उनके पास एक एक के पास आट करोड़, दस करोड़ और गवर्मेंट में